भारत की सबसे फेमस कार बनानाली कंपणी टाटा मोटर्स की सांदार कार आप लॉंच के लिए तयार हो चुकी है और भारते बजार में टाटा मोटर्स की माइक्रो SUV, HVX को इस साल के अंधर तक लॉंच कर दिया जाएगा और यह गाड़ी कई बड़ी कंपनियों की गाड़ियों को टक्कर देने वाली है लॉंच के बाद इस गाड़े की सीधी टकर मारूतर सुझी की आने वाली नई सबकॉंपक्ट SUV और महिंदरा की के यूवी वन डावलो से रहेगा प्रोडक्शन रेडी मोटल को स्पाइक किया गया है दोस्तों कुछ रुपोर्ट्स तो दावा भी कर रही है कि HBX कार डेब्यू नेस्ट मन्त होने वाला है टाटा मोटर्स बहुत लंबे समय से डॉमेस्टिक मार्केट में HBX को जो कॉम्पैक्ट बेस माइक्रो SUV है मार्केट के अंदर Tamaro को नाम से बीचा जाएगा जो की हाली में कंपणी ने ट्रेडमार्क करवा लिया है जिससे की कंपणी इसको Tamaro को नाम से बीच सकती है टाटा HBX का प्रोडसन मोटल कूली तरीकी से रडी हो चुका है मार्किट में मारुति सुजू की वैगनार और यहां तक कि हुन्डाई की गाड़ी को जवदस्टक कर दी सकती है और जानगारी के अनुसार HBX का लॉंचिंग जो टाइम होने वाला है वो दिवाली से पहले होगा इसको दिवाली के सांदर मोके पर लॉंच किया जा सकता है और टाटा इस गाड़ी को सांदर आफर साथ लॉंच कर सकती है जिसका प्राइज साढ़ तीन लाख से लेका चार लाख रुपे तक हो सकती है और आप इसकी बुकिंग 10,000 रुपे देके रिवी करवा सकते है और बता जा रहा है कि टाटा इस बीक्स में आपको सांदर फीचर्स और नई टेक्नोलोजी के साथ ही देखने को मिल सकती है और गाड़ी में आपको फ्रंट लुक में काफ़ी यादा सांदर लुक्स देखने को मिल सकता है जो काफ़ी यादा स्पूर्टी लग रहा है जिसको आप देखें सामने फ्रंट में और इसके फ्रंट में आपको day time running lights के साथ में एक aggressive headlamps देखने को मिलेंगे जो की glossy black finishing के साथ दिखाई देंगे और साथ ही इसमें आपको chrome की finish और टाटा की signature गिल देखने को मिलेगी और वहीं ब्लाक साइड में आपको इसमें होरीजोंटल एरीडिटीं लैम desc इसमें आपको गाड़े की इंटीरियर में fully leather interior और काफ़ी दा प्रीमियम और species होगा और इस गाड़ी में आपको 4 से 5 सीटर कैपसिटी देखने को मिलेगी और साथ ही में इसमें आपको एंबिनीशन लाइट और साथ इसके अंदर कंपनी संद्रूफ भी दे सकते हैं आई थिंग कंपनी संद्रूफ नहीं देगी और साथ ही में इसमें आपको 10 इंच का इन्फोटेनम सिस्टम देखने को मिलेगा इसके साथ में आपको एपल कारपेने करेक्टिट का टेक्नलोजी देखने को मिलेगी और इस गाड़ी को बनाकते वाक तक टाटा की इंस्पिरेशन थी राइनो और आपको सोचो या जब इसकी इंस्पिरेशन राइनो या तो गाड़ी केतनी धासू होने वाली है और आप इसके स्टेरिंग वील पे एक राइनो की फोटो भी देख सकते है जो की बहुत ही बढ़िया बात है और इस गाड़ी की लेंथ हाइट और विर्थ की बात करें तो इस गाड़ी की लेंथ है 384 mm और हाइट है इसकी 1635 mm और इस गाड़ी की विर्थ है 1822 mm और इस गाड़ी की इंटिरे में आपको आल्ट्रो और नेक्सोन वाला ही 7-inch का touchscreen मिलने वाला है जो कि इस segment में best है और इसके अंदर आपको आईरा कार connectivity मिलने वाली है और इसके अंदर आपको digital और अनलोक वाला दोनों ही मिलने वाल जो की बहुत चल्झा कूल लगता है लग्यशायमयंट के अंदर और इसके अंदर उसके लेकादे प्रेस के लेघर के लुंदर लग्वा sollic past अ 8.4 और अनलोक जादी